जय श्री महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ आप बहुत ही खुश और प्रसन्न होंगे। जी हाँ दोस्तों, मैं आज आपको जो उपाय बताने जा रहा हूँ वो पति पत्नी में जो मतभेद है, कलेश रहता है, उसको दूर करता है। क्योंकि आजकल कलयुग के ज़माने में बहुत आगे देखा गया कि अस्सी परसेंट लोग पति पत्नियों में कलेश होता रहता है, मतभेद रहता है, प्यार नहीं बना हुआ है। तो उस प्यार को बनाने के लिए, मतभेद को ख़त्म करने के लिए, कलेश को दूर करने के लिए आपको एक सटीक उपाय बता रहा हूँ। बहुत ही बहुत छोटा सा उपाय आपको करना है। आपको करना क्या है, एक भोजपत्र लाना है। जी हाँ, भोजपत्र आपको पंसारी की दुकान पर या पूजा वाले की दुकान पर मिल जाता है। भोजपत्र बोलोगे तो भोजपत्र वो दे देगा। चौखंटा भोजपत्र लेकर आना है और उसके बाद आके उसको गंगा जल से धो लेना है। ये काम आपको मंगलवार को करना है, शुभ मुहूर्त में करना है, सुबह सुबह करना है, ठीक है। तो आप भोजपत्र लेकर आए, गंगा जल को उसको साफ कर लिया, तो आपको अनार की करम से कुमकुम और केसर की स्याही बनानी है। उससे अपने पति का नाम लिखना है उसके ऊपर, भोजपत्र के ऊपर, और मंत्र जाप कौन सा करते रहना है, हन हनुमंते नमः का मंत्र जाप चलता रहेगा। इक्कीस बार उच्चारण करना है और नाम लिखना है, ठीक है। इतना करने के बाद आपको जब आपने भोजपत्र पर नाम लिख दिया और हनुमंते का जो मैंने मंत्र बता रहा हूँ, हम हनुमंते नमः का इक्कीस बार जाप करके उसको एक शीशी में, कांच की शीशी में शहद लेना है और मैं उसको अच्छी तरह उस कागज़ को गुड़मुड़ी करके उस शहद में डुबा देना है और बंद कर देना है। और घर के किसी कोने में जहाँ किसी की दृष्टि ना पड़े उस जगह पे इस शीशी को रख देना है। जी हाँ दोस्तों, इस उपाय को बहुत ही सटीक उपाय है, कीजिए। और हाँ, इसके साथ साथ आप चींटियों को दाना डालिए, पक्षियों को पानी पिलाइए, रखिए ऐसे उपाय छोटे छोटे हैं, इनको भी साथ में कीजिए। मैं बता रहा हूँ, एक बार करके दो बस ना को भाई क्या कह दिया पंडित जी। बहुत ही सटीक उपाय है, कीजिए, खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, समृद्धवान रहिए। मेरी एक इच्छा है, आप सब खुश रहें, प्रसन्न साथ रहें। जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल।